नमस्कार, Abhishek Tiwary जी के साथ Bihar Pe Charcha, जैसे कि वादा था, इस बार थोड़ा कम समय के गैप के बाद, लेकिन बिहार में घटना इतनी बड़ी हुई कि उस पर रुका नहीं जा रहा था। और मैं ये भी देख रहा था कि मीडिया इस चीज को कैसे देख रहा है, मीडिया इस खबर को कैसे कवर कर रहा है। लेकिन मुझे ये देखकर बड़ा दुख हुआ कि मीडिया ने इस खबर को अपेक्षाकृत दबाने की कोशिश की है, इसे उस तरीके से फ्लैश नहीं किया गया जिस तरीके से ये फ्लैश होनी चाहिए थी। और अगर ये सब इसी तरह की कोई घटना बीजेपी शासित राज्य में हुई होती तो बवाल मचा होता और Modi जी से जवाब मांगा जा रहा होता इस बात के लिए। अभिषेक जी, कटिहार में क्या हुआ, जरा घटना को विस्तार से बताइए जिससे कि हमारे दर्शक समझ सकें और फिर उसके आफ्टर इफेक्ट्स पे चर्चा करेंगे।
सबसे पहले तो harsh ki baat के सभी दर्शकों को प्रणाम, जय श्री राम। अब विचित्र कंडीशन है सर। देखिए, बिजली आपूर्ति को लेकर के सीमांचल में लगातार लिखा जा रहा था, बोला जा रहा था, पढ़ा जा रहा था, लेकिन लास्ट में जब कुछ नहीं हुआ तो लोग गैदर हुए और चरमराई बिजली व्यवस्था के खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू किया। अब ये अक्सर होता है, प्रोटेस्ट में कुछ लोग हिंसक हो जाते हैं। चूंकि इस प्रोटेस्ट में कटिहार के सभी जनजाति समुदाय कह लीजिए कि बिहारी शामिल थे, किसी जाति या धर्म से जोड़ना ठीक नहीं है, तो उसमें हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे। पुलिस ने फायरिंग कर दी और एक मुसलमान मर गया है और दूसरा घायल है।
नहीं, दो की मौत हो गई, Latest जो खबर है दो मर चुके हैं उसमें।
ग्रामीणों की जी
हम्म।
हाँ, वैसे ये पुलिस के द्वारा है और आजकल सर पुलिस बहुत टाइट हो गई है बिहार, कहती है अफवाह मत फैलाओ, जो हम news दे रहे वही। कटिहार के लोगों का कहना है कि चार लोग मरे हैं, लेकिन चूंकि वो ऑफिशियल नहीं है, पुलिस ने कहा दो तो हम दो बोलेंगे, नहीं तो आप तो जानते हैं मनीष कश्यप की तरह धर लिए जाएंगे कि अफवाह फैला रहा है, तो हम दो मान के चलेंगे पुलिस के हिसाब से। पुलिस का कहना है पथराव हुआ, हमारे जवान इंजर्ड हुए, ठीक, तो यहां पे फायरिंग हो गई। अब मरने वाले मुसलमान हैं। आपने दिल्ली के समाचार पत्रों की बात की, आप कल्पना कीजिए सर कि न राणा अयूब यूएन तक जा रही है, वाशिंगटन पोस्ट तक जा रही है, ये तो मुसलमान है, इसका तो खून खोलना चाहिए था, आरफा खानम शेरवानी का तो खोलना चाहिए। आप एक मुस्लिम एक्टिविस्ट का नाम बता दीजिए जो इस मुद्दे पे बोल रहा हो कि नीतीश कुमार इस्तीफा दो,
हम्म।
क्योंकि उनका ये लार्जर गोल नहीं है।
और ना ही उनको कभी मुसलमानों से सिंपैथी रही है। यह घटना अपने आप में बता रही है कि इनको सिर्फ हिंदू मुस्लिम की राजनीति करके बीजेपी को जो है सत्ता से बाहर रखना। लेकिन अगर ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी वालों का शासन है और यहाँ पे तो भाई समाजवाद भी है, सुशासन भी है। आपको एक विचित्र घटना बता दे रहा हूं सर, चूंकि हम पूर्णिया के संदर्भ, कटिहार के संदर्भ में बात कर रहे हैं तो उसका भी बात होना बहुत जरूरी है। दरभंगा में एक महादलित श्रीकांत पासवान के शव को मुसलमानों ने पीट दिया, आधी जली शव थी, उसके ऊपर पेशाब कर दिया। ये सब जब हो रहा था तो बिहार पुलिस खड़ी थी। तो बिहार पुलिस किसका इंतजार कर रही थी? नहीं, घटना के बाद अरेस्ट किया तो मतलब बिहार पुलिस इंतजार कर रही थी कि हम अभी बीच में इन्वॉल्व नहीं होंगे, जब सब कुछ हो जाएगा तब हम अरेस्ट करेंगे। पासवान जी के तरफ से खड़े हुए एक झा जी को भी, जो कि समर्थन कर रहे थे उनका कि भाई ये गलत हो रहा है, उनके साथ बीच बचाव में गए थे पक्ष में, तो वो तो आप ब्राह्मण आदमी, उसका तो अरेस्ट होना बनता था, तो उसको भी अरेस्ट कर दिया एक झा जी को। अभी वैशाली में मोहम्मद साकिब ने महाराणा प्रताप और भगवान श्री राम को लेकर के भयंकर भयंकर असभ्य टिप्पणियां की है, लेकिन चुप है। तो किसी के अंदर मनीष कश्यप प्रकरण के बाद, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रकरण है इसलिए मैं बार बार उठाता हूं, किसी के अंदर हिम्मत नहीं बची है कि वो सरकार के खिलाफ बोल सके। पता नहीं अपने आप को मैग्सेसे अवार्डधारी पत्रकार कहते हैं बिहार के।
मनीष मनीष कश्यप मनीष कश्यप वाला मामला बार बार लाया जाना इसलिए भी जरूरी है, वो एक इंडिपेंडेंट मीडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे। देखिए अखबार वाले होते हैं, उन पर सौ तरह के दबाव होते हैं, मंत्रियों के, चीफ मिनिस्टर का, विज्ञापन का बहुत सारा प्रेशर होता है। लेकिन एक इंडिपेंडेंट जो मीडिया है, सोशल मीडिया के माध्यम से जो चीजें सामने रख रहे हैं, वो फिर भी खुलकर लगते हैं। लेकिन मुझे आश्चर्य है कि इस तरह की चीजें वहां हो रही हैं। उत्तर प्रदेश में तो अजीत अंजुम कभी भी आते हैं, योगी जी के खिलाफ कुछ भी वीडियो बनने चला जाते हैं।
कमाल की बात है, अजीत अंजुम मुजफ्फरपुर बिहार से है, बिहार पे उनको याद नहीं आ रहा है।
तो
मोतिहारी वाले मैग्सेसे अवार्डधारी वो भी नहीं बोल रहे, क्योंकि इनका एजेंडा एजेंडा क्लियर है।
वो तो लंदन गए हुए, फिल्म रिलीज कराने गए हुए अपनी। रवीश कुमार पे फिल्म बनी है एक, उसे वो तो लंदन अमेरिका घूम रहे हैं, उसको प्रमोट कर रहे हैं।
हाँ हाँ, तो भाई होना ही चाहिए, यही तो यही तो इस देश की पत्रकारिता के नाक है ना, वो तो दिख रहा है ना कि कितने बड़े नाक है। मैं इन लोगों के नाम स्पेशली इसलिए रहा हूं, ले रहा हूं इंटेंशनली, क्योंकि इन इन लोगों के वजह से बिहार आज गर्व में है। बिहार की दुर्गति के कारण जो है चाटुकार मीडिया हाउस है। और कमाल की बात है, बिहार में जितने मुस्लिम संगठन है वो भी चुप है। अरे बाप रे बाप, कहीं इस मुद्दे को हमने हवा दी और बीजेपी को बेनिफिट हो गया तो तो गड़बड़ा जाएगा। कौन बोल रहा है? चिराग पासवान बोल रहे हैं, सम्राट चौधरी बोल रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा ने बात रखी है, लेकिन बाकी तो कोई बोल नहीं रहा है। अब यही मुस्लिम को अगर गोली किसी, सोचे मुस्लिम के छोड़िए, अतीक अहमद जैसे गैंगस्टर को मार दिया तो भाई योगी जी का इस्तीफा मांग लिया गया था। कानून, न्याय व्यवस्था, फलाना ढिमकाना, जज की आवश्यकता नहीं, क्या क्या नहीं कहा गया। तो यहाँ किसी चीज की आवश्यकता नहीं है। अच्छा, ये बिहार पुलिस का रवैया थोड़ा सा मुझे डाउटफुल इसलिए लग रहा है, फतुहा गोलीकांड में भी हर सर बिहार पुलिस जब गोलीबारी हो रही थी भाग गई वहां से, मोतिहारी में सामने हो रहा था। तो मुझे संदेह इसलिए हो रहा है क्योंकि बिहार पुलिस क्या चाहती है कि घटनाएं हो जाए उसके बाद हम गिरफ्तार करेंगे। और इस बार भी शो कर रहे हैं तो आपको आश्चर्य होगा कि बिहार पुलिस ने कल ट्वीट किया है कि हमने ग्रामीण बैंक में डाका डालने वाले सभी अभियुक्तों को पकड़ लिया। आप मुझे बताइए ऐसा कौन सा एपिसोड पिछले चार पांच सेशन हुए आपके साथ जब एक बैंक डकैती की हमने चर्चा नहीं?
और bank bank डकैती, बैंक डकैती आउट ऑफ फैशन है, पूरे वर्ल्ड में कहीं अब बैंक डकैतियां नहीं होती।
total law and order क्यों कोलैप्स है?
बिहार में आज भी जो है वो गैंग्स ऑफ वासेपुर ही चल रहा है।
अब सोचिए कि गैंग्स ऑफ वासेपुर बिहार में चल रहा है और फिर भी यहां पे सुशासन है। लॉ एंड ऑर्डर पे कोई बात ही नहीं करना चाहता इस पूरे प्रदेश में। और ये लोग कहते हैं हम ईस्ट इंडिया कंपनी वाले सरकार बना के Modi को रिप्लेस कर, तो कौन सा बिहार का ही मॉडल देंगे ना भाई, क्योंकि आपके पास जो अल्टीमेट मॉडल ऑफ सुशासन है वो तो बिहार है, जिस स्टेट से मैं आ रहा हूं। और मैं तो देख रहा हूं, एक शिवम नाम के लड़के का अपहरण हुआ दो दिन पहले, ठीक है वो बख्तियारपुर में सुरक्षित मिल गया, पुलिस ने लिखा कि भाई हमने अपराधियों की पहचान कर ली, पकड़ लिए जाएंगे, दो दिन हो गए नहीं पकड़े, क्योंकि बिहार की पुलिस इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर को फॉलो नहीं कर रही है। नीतीश कुमार के अपने जो पॉलिटिकल एम्बिशन है उससे वजह से बिहार में लॉ एंड ऑर्डर कोलैप्स हो गया है और इस पे कोई बात करने को तैयार ही नहीं है। जी
आपने तो बहुत सारी घटनाएं गिनवा दी यहाँ की, और इस बारे में हमने जब एक बार चर्चा की थी, आपको ध्यान होगा कि मैंने उस वीडियो का हेडिंग लगाया था कि सुशासन बाबू कुशासन बाबू के नाम से अब जाने जाएंगे। तो इस वाला जो ये जो टर्म चल रहा है नीतीश जी का, इसमें एक तो पॉलिटिकली उनकी पार्टी तो नीचे जा ही रही है, साथ ही साथ उनकी मुझे लग रहा है कि जो व्यक्तिगत छवि अब तक रही है, जो अपेक्षाकृत बेदाग रही है बिहार के अन्य नेताओं के मुकाबले अगर मैं कहूं, और इसी वजह से इतने लंबे समय तक, दशकों तक उन्होंने शासन भी किया है, वो भी इस बार डेंट होने जा रही है। बचा नहीं है कुछ भी। भ्रष्टाचार के आरोप लग चुके हैं, कुशासन के आरोप लग चुके हैं, पुल गिर चुके हैं। अब तो सुनने में आ रहा है कि तेजस्वी के साथ झगड़ा हो गया है, अधिकारियों के तबादले तेजस्वी कर देते हैं, ये रोक देते हैं।
अरे ये ये विचित्र घटना है, चार सौ से अधिक अफसरों के तबादले हो गए। अब तबादले हो गए, देखिए बिहार में ट्रांसफर पोस्टिंग का मतलब होता है पैसा।
हाँ,
कि कुछ लोग फिर रुकवाएंगे, पैसा देंगे। देखिए दरअसल जब अंग्रेजों ने ट्रांसफर पोस्टिंग का नियम बनाया था तीन साल के बाद, तो उनका मुख्य ध्येय यह था कि अफसर का कनेक्शन जो है किसी भी सिविलियन के साथ ना हो, और अफसर जो है वो किराए के मकान में नहीं रहते थे। उनके लिए अंग्रेजों ने रहने की व्यवस्था की थी, गार्ड दिया था, सुरक्षा के लिए दिया था। तो अब ये सब तो चीजें रही नहीं बिहार में क्या पूरे देश में। तो ट्रांसफर पोस्टिंग का मतलब इसलिए नहीं रह जाता क्योंकि अगर सरकारी लोगों का जो काम करते हैं कर्मचारी, उनका डायरेक्टली सिविलियन के साथ, आम नागरिक के साथ कनेक्शन हो गया, तब तो वो इन्फ्लुएंस ही हो जाएंगे। तो जो ट्रांसफर पोस्ट
इसलिए तीन साल तय किया गया था कि तीन साल से ज्यादा नहीं रहेंगे वो, तीन साल में जैसे ही कनेक्शन शुरू होता था दूसरी जगह ट्रांसफर।
एग्जैक्टली, तो दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाता था। बिहार में तो पैसे देकर के आप छह छह साल साल इनफैक्ट कई अफसरों के बारे में तो मैं जानता हूं जो पटना से ही रिटायर हो गए हैं। तो ये कैसे होता है? ट्रांसफर पोस्टिंग में पैसे का लेन देन सब कोई जानता है, चाहे वो पुलिस विभाग हो या ये ओपन सीक्रेट है, इसके बारे में तो कोई नया बात नहीं है। तो अभी रिसेंटली कुछ दिनों पहले पप्पू यादव ने कहा था कि बिहार पुलिस के हर एक एसएचओ के ट्रांसफर को लेकर के पांच लाख दस लाख का डिमांड होता है। तो पप्पू यादव पे तो बिहार पुलिस नहीं टूट पड़ी, पप्पू यादव को तो अरेस्ट नहीं किया, ये पप्पू यादव का ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट है। बिहार में मास लेवल पे करप्शन है, तो इस पे कुछ नहीं हुआ। अब देखिए ये जो था नीतीश कुमार को तो कट पहुंचना नहीं था शायद, या क्या प्रॉब्लम थी पता नहीं।
तो तेजस्वी को तो तेजस्वी को एडवांस वापस करना पड़ेगा अब तो।
नीतीश कुमार ने एक साथ सारी ट्रांसफर,
तेजस्वी ने तो एडवांस ले लिया होगा, तेजस्वी को एडवांस भी तो वापस करना पड़ेगा।
अब देखिए यही तो बात है, यही कमाल चीज है कि नेता के पास एक बार पैसा पहुंच गया तो वापस होगा नहीं होगा उसके बारे में जानकारी तो मुझे नहीं है, कितनी ईमानदारी से ये वाला काम होता है ट्रांसफर पोस्टिंग का।
हम्म।
लेकिन ये जरूर है कि इसने आरजेडी और नीतीश कुमार के बीच में एक लाइन खींच दी है कि तुम्हारी हैसियत ही है। अब आरजेडी की अपनी राजनीति, मैंने बताया सर, राजनीतिक व्यवस्था नहीं होती तो आरजेडी वाले इतना बर्दाश्त नहीं करते।
हाँ सही बात।
राजनीतिक व्यवस्था कुछ इस प्रकार से है कि लैंड फॉर जॉब स्कैम के मामले में पूरी की पूरी परिवार जो है, पूरा का पूरा परिवार फंसा हुआ है, पार्टी फंसी हुई है, तो सत्ता में बना रहना आवश्यक है। तो आप ये समझिए कि ये करामात है इस देश में कि 45 विधायक लेकर के आरजेडी जैसी पार्टी को ये आदमी नचा रहे हैं और आप नाचने को विवश हैं। जी।
चिराग पासवान कहाँ है, उनकी क्या एक्टिविटीज हैं आजकल?
चिराग पासवान अभी दो दिन पहले तक बिहार थे, लेकिन कल वापस दिल्ली चले गए हैं।
चूंकि उनको अपने पार्टी को लेकर के लगातार काम करने हैं और लगातार उनका एनडीए के गठबंधन दलों से बैठक जारी है। इनफैक्ट बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से उनका गठबंधन के होने के बाद जो है वो सब जारी है बैठक और ये, और उनका वेट
चाचा जी वगैरह से पैकअप हो गया नहीं इनका, उसमें क्या हो रहा है उस दिशा में भी कुछ?
नहीं नहीं सब कुछ
अच्छा,
सब कुछ हो गया सर। लेकिन चिराग पासवान जिन लोकसभा सीटों पर लड़ना चाहते हैं उसके लिए फंड से लेकर के सब कुछ, सब तो बीजेपी ही प्रोवाइड कराएगी ना, क्योंकि इतना तो फंड नहीं है चिराग के पास। लेकिन चिराग जिस स्तर के नेता बनते जा रहे हैं, जैसे कि उन्होंने दरभंगा के मुद्दे पे आवाज उठाई, चिराग पासवान जैसे ही हो जाता है मेरे ख्याल से परसों लौटेंगे और ये पूर्णिया के, के कटिहार के मुद्दे पे हालांकि वो बाइट दे चुके हैं दिल्ली में, दिल्ली में ही उन्होंने इस मुद्दे पे करारा हमला बोला है, कम्युनलिज्म को लेकर के, इनकी झूठी समाजवाद। देखिए ये दलित विरोधी लोग हैं, जैसे मैंने बोला कि एक महादलित को वहां अपमानित किया गया, दरभंगा में सर से थोड़ा दूर आ जाइए, बेगूसराय में महादलित के को निर्वस्त्र कर दिया गया था,
चिराग किसी के परिजनों से भी मिलने के लिए गए थे अभी कुछ दिन पहले, कहाँ गए थे वो? किसी गांव में कोई घटना हुई थी।
वहां भी वहां भी गोली गोलीबारी की घटना सर। अभी तो पटना में भी कल व्यवसायी को मार दिया गया, मुजफ्फरपुर में दिन दहाड़े मार दिया गया शाम के छह बजे। तो ये मतलब घटनाएं तो रुक ही नहीं रही। मैंने बोला ना कि हमारा शो डेढ़ घंटे का हो जाएगा अगर हम सिर्फ घटनाओं पे बात करें तो। सवाल ये है कि इस लॉ एंड ऑर्डर कोलैप्स में भट्टी साहब को एक्सपोज कर, आप याद कीजिए कि जब भट्टी साहब को पुलिस विभाग का मुखिया बनाया गया था तो कितना प्रचार और पूरा एक इकोसिस्टम था जिसने कहा था कि अब तो बिहार में एकदम ठीक हो जाएगा।
हाँ, वो बिल्कुल इनके फेवरेट थे, वो अपने छांट के लाए थे इन्हें, वो ढूंढ के लाए थे।
लेकिन हाँ बिल्कुल, तो मैं वही कह रहा हूं कि अब तो ये दिख रहा है कि लॉ एंड ऑर्डर तो सिर्फ इस देश में अगर कहीं है तो योगी जी के राज में, उत्तर प्रदेश में है, जहां पे बैंक, हमको नहीं लगता कि बैंक डकैती करके कोई यूपी में अगली मोड़ से ज्यादा भाग सकता है।
हाँ, नहीं, नहीं, बैंक बैंक तो कितने साल से नहीं सुनी यहाँ पे, बहुत साल हो गए। बैंक डकैती तो अखिलेश ने भी, अखिलेश ने भी दूसरे तरीके अपना लिए थे। बैंक डकैती वाला जो है वो बता रहा हूँ, गैंग्स ऑफ वासेपुर वहीं चल रही है। ये पूरे world wide out of fashion हो जाए। अब तो हॉलीवुड में फिल्में भी नहीं बनती बैंक डकैती की, पहले बहुत फिल्में बनती थी। बैंक डकैती तो अब कोई करता ही नहीं, क्योंकि बैंक लूटने के लिए आजकल बैंकों में कैश तो होता नहीं, सब ऑनलाइन ट्रांजेक्शन है। अब तो एक डिजिट है, इधर से उधर ट्रांसफर हो जाती है, इतना कैश कहाँ रहता है। सब लोगों को सैलरीज मिलती, पहले होता अक्सर ये था कि बड़ी बड़ी कंपनीज की जब सैलरीज आती थी तो बैंक में पैसा इकट्ठा होता था, कैश में बढ़ता था। अब तो कैश में कुछ होता ही नहीं है, सब डिजिटल सिस्टम से सब कुछ हो रहा है। तो पता नहीं है बिहार में इतना पैसा लोग क्यों बैंकों में जमा करते हैं, ये क्या प्रवृत्ति है, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा वहां पे क्या चक्कर है।
देखिए, ऐसा भी नहीं है कि उनको बैंक डकैती में साठ सत्तर लाख रुपए मिल जाने। अगर आप अमाउंट सुनेंगे तो हंसी आएगी, छह लाख, आठ लाख, दस लाख, इससे बड़ा बड़ा फ्रॉड तो आजकल लोग ऑनलाइन कर लेते हैं।
कुछ भी नहीं है बताइए, चलते हुए आदमी से छीन लो छह सात लाख तो।
तो हाँ, तो ये सारे नहीं नहीं छीना झपटी वो वो एक अलग सर, वो एक अलग रोजगार है।
हम्म।
देखिए रोजगार बिहार में,
वो अलग चला वो वो भी चल ही रहा होगा वहां पे। हम्म।
हाँ वो वो अलग रोजगार है। आपने वो सुना ना कि वो चेन स्नैचिंग करके भाग रहा था, नीतीश कुमार को फवारा पे चढ़ना पड़ा। आप सोचिए सर, मुख्यमंत्री आवास के सामने वाले रोड में, एक अणे मार्ग में जहां पे मुख्यमंत्री आवास है, वहां पे चेन स्नैचिंग करके भाग रहा है, तो इस बिहार स्टेट में लॉ एंड ऑर्डर की क्या स्थिति है। और फिर भी मैं आपके सामने खड़ा होकर के और देश के सामने पत्रकारिता कर रहा हूं बिहार के संदर्भ में, कलेजा मेरा देख लीजिए।
एक ये बेगूसराय में कोई दलित दलित महिला के साथ कुछ हुआ था, चिराग पासवान
जा निर्वस्त्र, हाँ मैंने वही बोला ना कि बेगूसराय में जो दलित महिला के साथ उसको निर्वस्त्र किया गया था, तो चिराग पासवान वहां गए थे। तो चिराग पासवान लगातार जनसंपर्क की राजनीति में, वो लगातार धरातल की राजनीति कर रहे हैं। और इस वक्त जो बिहार का पॉलिटिकल डायनेमिक्स बदला हुआ है ना, उसका एक और कारण है, Nitish Kumar law and order पे इसलिए ध्यान नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि उनका ध्यान और सारा फोकस अपनी कुर्सी सेव करने में। जब किसी का फोकस बदल जाएगा सत्ता चलाने के बजाय सत्ता बचाने को लेकर के ना, तो ये स्थिति स्वाभाविक होगी, क्योंकि फिर आप किसी पे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। आप सबको मिला के रखने के प्रयास में हैं कि नहीं नहीं ये भी ना भागे, मेरा विधायक भी ना टूटे। और आपको पता है कि राजनीति में आपको टफ डिसीजन लेते लेने होते हैं, और नीतीश कुमार कभी इसके लिए जाने जाते थे। आज नीतीश कुमार कम से कम उनके पास गृह मंत्रालय है और कानून व्यवस्था के मामले में ये बात नीतीश कुमार के लिए अगर कही जाती है तो मुझे लगता है कि इस देश के पत्रकार बेईमान लोग हैं और ये बेईमानी है बिहारियों के साथ। बिहारी आज अपने आप को सड़क पे बिल्कुल सुरक्षित महसूस नहीं कर सकता। कब कहां किधर से गोली चल जाएगी, किसके चेन स्नैचिंग हो जाएगा, चाहे महिला बाइक से गिर जाए, उसके सर में चोट लग जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बाइक चोरी, कार चोरी, ये सब तो मतलब इसी प्रकार के रोजगार है। मतलब अब आप देखिएगा कि बिहार में आने वाले समय में अटैक में भी कट्टा चलेगा, डिफेंस में भी कट्टा चलेगा, क्योंकि भाई आम आदमी पार्टी को भी सुरक्षा के लिए कुछ चाहिए। आम आदमी पार्टी, सॉरी बोल दिया मैंने, वो केजरीवाल मेरे दिमाग में चढ़े रहते हैं। आम आदमी को भी अपनी सुरक्षा के लिए कुछ चाहिए, क्योंकि बिहार पुलिस तो वो देख रही थी ना दरभंगा, दरभंगा में, जिसके ऊपर सुरक्षा की जिम्मेदारी है, वो तो पूरा केस होते हुए देख रही थी अपने आंखों से कि एक बार हो जाए उसके बाद अरेस्टिंग करेंगे।
तो आम आदमी अपने आप को कैसे सुरक्षित करेगा? तो मुझे लग रहा है कि बिहार में आने वाले समय में इनलीगल वेपन्स का कारोबार बहुत बढ़ने वाला है और इससे अच्छा खासा रोजगार जनरेट होगा।
चलिए अगले एपिसोड तक कुछ डेवलपमेंट क्या होंगे, अगर कुछ है तो बताइए, फिर चर्चा होगी आपसे।
अब देखिए चिराग पासवान मेरे ख्याल से फ्राइडे तक यहाँ पहुंच जाएंगे।
चिराग पासवान तो इंटरव्यू भी दिल्ली में काफी दे के गए थे पिछली बार जब आए थे, उन्होंने नीतीश के बारे में बोला, मुझे लगता है कि नीतीश के खिलाफ बोलने की जिम्मेदारी चिराग को दे दी गई है कि जो बोल सकते हो बोलो।
ये बात तो हम लोगों ने अपने शो में मेरे ख्याल से चार महीने पहले ही डिस्कस कर लिया था कि ये जिम्मेदारी उनके ऊपर है और नीतीश कुमार को बैकफुट पर रखना उनका काम है और बीजेपी आरजेडी और कांग्रेस पे लगातार अटैक करेगी। हालांकि बीजेपी भी इस वक्त नीतीश कुमार पे ही अटैक कर रही है, लेकिन मेरा ये मानना है कि नीतीश कुमार आरजेडी के साथ अलायंस में जैसे आते हैं, एक तत्व है जिसको लगता है कि मेरी सरकार आ गई है और अब मैं कुछ भी कर सकता हूं। दूसरा एक प्रॉब्लम ये है कि बिहार पुलिस एक निष्पक्ष संस्थान के जगह ऐसा लग रहा है कि सरकार की मशीनरी की तरह एक्ट कर रही है किसी भी केस को उठा लेने पे। तो ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, यही सत्य है।
चिराग पासवान के बारे में एक बात मैं आपसे एक ओपिनियन और लेना चाहूंगा कि चिराग पासवान के बारे में दो तरह की चर्चाएं हैं। एक तो आप नेशनल पॉलिटिक्स को लेकर लोग उन्हें देखते हैं, दूसरा स्टेट की पॉलिटिक्स को लेकर देखते हैं। और देखिए लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में सिर्फ एक साल का गैप होता है बिहार में। अगले साल ही बिहार में विधानसभा चुनाव होते हैं, लोकसभा चुनाव के नेक्स्ट ईयर ही। ये है, कुछ सालों से ऐसा ही हो रहा है।
जी।
तो एक ओपिनियन तो ये है उनके बारे में कि साहब वो लोकसभा चुनाव लड़ें और केंद्र में मंत्री बन जाएं, हो सकता है कि उन्हें अभी भी बना दिया जाए, पहले भी। और एक एक लोग ये कह रहे हैं कि साहब वो एनडीए के चीफ मिनिस्टर या कम से कम डिप्टी सीएम तो हो ही सकते हैं।
हम्म।
चिराग की क्या चॉइस होगी?
अब देखिए, आपने ये प्रश्न पूछ लिया है तो मैंने पहले भी कहा था कि जैसे ही वो बिहार में आते हैं और मुझे समय देते हैं, मैं इंटरव्यू करूंगा। मेरी उनसे लगातार मैं उनसे संपर्क में हूं। तो ये प्रश्न आपने मुझसे पूछ लिया तो मैं आपके लिए यही कहूंगा कि अगली बार जब हम आए और अगर इंटरव्यू लेने में कामयाब हो जाता हूं तो मैं ये प्रश्न चिराग जी से व्यक्तिगत रूप से पूछूंगा कि सर आपका क्या चॉइस रहेगा। इंटरेस्टिंग होगा ये सवाल का वो कैसे जवाब देते हैं।
ऐसे तो दोनों भी हो सकते हैं कि आप लोकसभा सांसद बन जाए, बाद में इसमें भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती इसमें, वो भी संभव है।
हाँ, वो वो भी वो बिल्कुल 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 बिल्कुल।
फिर भी उनका एक एक पॉलिटिशियन का एक एम होता है कि मुझे नेशनल पॉलिटिक्स करनी है, स्टेट की पॉलिटिक्स।
हम्म।
जैसे सचिन पायलट है, सचिन पायलट को बहुत कोशिश हुई नेशनल लेवल पे लाने की, लेकिन उनका इंटरेस्ट राजस्थान में ही है, वो नहीं आना चाहते। अशोक गहलोत नहीं आना चाहते, कमलनाथ नहीं आना चाहते, तो बहुत सारे ऐसे नेता नहीं आना चाहते।
सही बात।
चलिए खैर, चर्चा करेंगे अगली बार, बात होती रहेगी आपसे।
हम्म। जी।
धन्यवाद।
धन्यवाद सर। जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।